करेली नर्सिंह पुर्जिले में बढ़ते कुरोना संक्रमन एवं बलक फंगस के मरीजों के आने के बाद प्रशासन जहां हाई अलट पर है वही पुलिस ने भी कड़ा रुख अपनाया हुआ है शनिवार एवं रविवार के लौक डाउन के दोरान बेवजय घुमते हुए लोगों पर पुलिस ने सकती दिखाई जहां लोगों से उठक बैठक भी लगवाए वही वाहनों के जब्त कर चालानी कारवाही की हम आपको बता दे नर्सिंह पुर में ब्लक फंगस के साथ मरी जाने के बाद लौक डान 25 मई तक बढ़ा दिया गया है और ऐसे में प्रशासन उन लोगों पर सकत कारवाही की मूर में देख रहा है जो बिना किसी वज़र घर से बाहर निकल कर सडकों पर घुम रहे हैं प्रशासन लोगों से लगातार अपेल कर है कि अपने घरों में रहे बगर मास्क के घर से न निकले और बेवजय सडकों पर न घुमे लोग हैं कि समझने कोई तयार नहीं नरसिंह पुरसिले में मौतों का आकड़ा भी स्थेर बना हुआ है पर ब्लक फंगस की आमद ने प्रशासन की मुश्किले बढ़ा दी हैं करे करे बाति हैं